बिहार शिक्षक भर्ती 2023, जिसका एक विषय है यहाँ पे सामान्य गणित। आज हम इस वीडियो में सामान्य गणित के 15 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। वीडियो का पूरा अंत तक देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। पहला सवाल है, एक घनाभ की बीमाएँ 60 सेंटीमीटर, चौवन सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर हैं। उस घनाभ के अंदर 6 सेंटीमीटर भुजा के कितने घन रखे जा सकते हैं? तो कुल मिला के बच्चों यहाँ पे घनाभ के अंदर घन रखने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पे तो कह रहा है कि घनाभ के अंदर 6 सेंटीमीटर की अगर भुजा वाला घन रखेंगे तो कितना घन आएगा। तो इस स्थिति में क्या करेंगे आप, सबसे पहले हमसे पूछ रहा है कितने घन रखे जा सकते हैं, तो शॉर्ट ट्रिक ही बताऊंगा। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट निकालेंगे घनों की संख्या। घनों की संख्या कैसे निकालेंगे, हमें किस में रखना है, घनाभ में रखना है, तो ऊपर लिखेंगे घनाभ का आयतन, घनाभ का आयतन बटे, अब यहाँ पे क्या है, नीचे घन दिया है तो नीचे लिखेंगे घन का आयतन, घन का आयतन। तो घनाभ का आयतन क्या होता है बच्चों, लंबाई गुणते चौड़ाई गुणते ऊंचाई, और बटे घन का आयतन क्या होता है, भुजा घाते तीन, तो भुजा घाते तीन। लंबाई क्या दिया हुआ है घनाभ में, साठ दिया है, साठ गुणते यहाँ पे हो जाएगा चौवन और गुणते तीस बटे घन की भुजा कितना दिया है छः, तो छः को तीन बार लिखेंगे, छः गुणते छः गुणते छः, इसको काट देंगे, छः से इसको काटेंगे तो ये दस बार जाएगा, छः से इसको काटेंगे तो नौ बार जाएगा, और छः से इसको काटेंगे तो पाँच बार जाएगा। तो गुणा करेंगे कितना आएगा, दस में नौ को गुणा करेंगे नब्बे, और नब्बे में पाँच गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा चार सौ पचास। तो चार सौ पचास घन जो है इस घनाभ में रख काटे जा सकते हैं, रखे जा सकते हैं। तो चार सौ पचास इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा सवाल चल लेते हैं यहाँ पे। दूसरा सवाल दिया है यहाँ पे दोस्तों, छिहत्तर मीटर लंबी और अड़तालीस मीटर चौड़ी एक आयत का परिमाप बताओ। तो आपको आयत का परिमाप पूछ रहा है, तो आयत का परिमाप निकालने के लिए आप सूत्र याद कर लीजिएगा। दो कोष्टक में होता है लंबाई प्लस चौड़ाई, तो आयत का परिमाप दो कोष्टक में लंबाई प्लस चौड़ाई, तो दो, अब यहाँ लंबाई रखेंगे कितना, छिहत्तर प्लस चौड़ाई कितना दिया है अड़तालीस, तो इसको जोड़ देंगे यहाँ पे आठ और छः चौदह, हासिल लगा एक हो जाएगा, सात चार ग्यारह और एक बारह, इसका गुणा कर देंगे तो हो जाएगा दो चौक आठ, दो दूनी चार और दो एक का दो, दो सौ अड़तालीस, तो दो सौ अड़तालीस मीटर ये हो जाएगा आयत का परिमाप। इसका राइट आंसर हो जाएगा दो सौ अड़तालीस। तीसरा सवाल देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, लिखा हुआ है सबसे छोटी परिमेय संख्या कौन सी है। इसमें हमें बताना है सबसे छोटी परिमेय संख्या तो कौन सी होगी, इसमें एक होगी या माइनस पाँच होगा या दो होगा या दस होगा। तो परिमेय संख्या चाहे माइनस में हो चाहे प्लस में, वो परिमेय संख्या मानी जाती है। तो सबसे छोटी परिमेय संख्या इसमें माइनस पाँच है, तो माइनस पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, लिखा हुआ है यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात पाँच दिया है, बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात सात है, तो हमें बताना है तीनों में अनुपात बताना है, ए बी सी में तीनों में अनुपात बताना है। तो कैसे लगाएंगे इसको, सरल तरीका आपको बताएंगे यहाँ पे। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप यहाँ लिख लेंगे ए बी और यहाँ पे सी, ऐसे लिख लेंगे। अब दिया है ए और बी का अनुपात दिया है तीन और पाँच, तो ए के नीचे लिखेंगे तीन और बी के नीचे लिख देंगे पाँच। अब दिया है बी और सी का अनुपात चार अनुपात सात दिया है, तो बी के नीचे लिख देंगे यहाँ पे हम चार, थोड़ा सा जगह यहाँ पे छोड़ के लिख देंगे, और सी के नीचे लिखेंगे सात, चार के सीधे हम सात लिख देंगे। अब करना क्या है दोस्तों आप लोग को, यहाँ पे ऐसे एक डायरेक्शन लगा लेंगे, ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। अब हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, जैसे जैसे हमने यहाँ पे डायरेक्शन लगाया है वैसे वैसे हम यहाँ पे गुणा कर देंगे। तीन में चार गुणा करेंगे कितना आएगा बारह, अनुपात का चिन्ह लगा देंगे। पाँच में चार गुणा करेंगे आएगा बीस, अनुपात का चिन्ह लगा देंगे। पाँच में सात गुणा करेंगे आएगा पैंतीस। तो यहाँ पे आ गया ए बी सी में अनुपात आया बारह अनुपात बीस अनुपात पैंतीस, तो ये राइट आंसर हो जाएगा ए, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप का ये चौथा सवाल लगेगा। पांचवा सवाल दिया है दोस्तों, यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य दस अनुपात ग्यारह के अनुपात में है तो लाभ परसेंट बताना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ दिया है क्रय मूल्य सीपी और विक्रय मूल्य एसपी, इन दोनों का रेशियो दिया हुआ है दस अनुपात ग्यारह, ये दिया हुआ है। हमसे पूछ रहा है लाभ परसेंट, कैसे निकालेंगे दोस्तों। यहाँ पे देखिए सबसे पहले सीपी दिया है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं सीपी बटा एसपी बराबर दस बटा ग्यारह। कहने क्या मतलब है, दस रुपये में ख़रीदा है और ग्यारह रुपये में बेचा है, दस रुपये में ख़रीदा ग्यारह रुपये में बेचा है, तो कितने रुपये का लाभ हुआ, लाभ हमको होगा कितना, एक रुपये का लाभ हुआ। कितने रुपये का लाभ हुआ हमें, एक रुपये का लाभ हुआ। अब हमसे पूछ रहा है लाभ परसेंट, तो लाभ परसेंट निकालने के लिए सूत्र होता है लाभ गुणते सौ और बटा सीपी। तो सीपी यहाँ पे कितना दिया है दस, सीपी यहाँ पे है दस, तो दस इसको काट देंगे, यहाँ पे बचेगा दस, तो दस में एक का गुणा करेंगे दस, तो दस परसेंट इसको लाभ हुआ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, छठवां सवाल है छः सौ का अठारह परसेंट कितना होगा, छः सौ का अठारह परसेंट कितना होगा, कैसे निकालेंगे यहाँ पे, तो छः सौ लिख देंगे, का माने गुणा लगा देंगे, अट्ठारह परसेंट मतलब अट्ठारह बटा सौ लिख देंगे, तो एक दो दो जीरो इससे कैंसिल हो जाएगा, तो अट्ठारह में छः का गुणा कर देंगे यहाँ पे, अट्ठारह में छः का गुणा कर देंगे, अट्ठारह छक्का एक सौ आठ होता है, तो एक सौ आठ इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर सात देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, सातवां सवाल दिया है, एक कक्षा में 25% लड़कियां हैं, अगर लड़कियां 15 हो तो कक्षा में सभी छात्र कितने होंगे। यहाँ पे हमें लड़कियों की संख्या भी दिया है और लड़कियों का परसेंटेज भी दिया है। हमसे पूछ रहा है कितने छात्र होंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ है, मान ले कक्षा में कुल छात्र यक्स थे, यक्स छात्र थे, तो यक्स का 25% कौन थी, लड़कियाँ ही तो थी, तो लड़कियाँ कितना है 15। तो यही इसी में यक्स का मान निकाल देंगे तो हमारे पास सभी छात्र आ जाएंगे। तो यक्स गुणते यहाँ हो जाएगा 25 बटा कितना 100 और बराबर ये 15 हो जाएगा। काट देते हैं इसको, 25 से का 25, 25 चौका 100। यक्स का मान निकालेंगे, 15 में 4 गुणा कर देंगे, 15 चौका 60। तो कुल विद्यार्थी कितने थे 60, तो 60 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, लिखा हुआ है सुरेश ने अपने दोस्त से 500 रुपया 6% वार्षिक ब्याज की दर से उधार लिया, तो 2 साल का ब्याज कितना होगा। तो हमसे यहाँ पे 2 साल का ब्याज पूछ रहा है। तो ब्याज निकालने के लिए क्या करेंगे यहाँ पे दोस्तों, साधारण ब्याज। तो साधारण ब्याज निकालने के लिए सूत्र होता है यहाँ पे मूलधन गुणते दर गुणते समय और बटा 100 होता है। तो मूलधन कितना हुआ यहाँ पे, जो रुपया यहाँ पे उधार लेता है उसी को क्या कहा जाता है, मूलधन कहते हैं। तो मूलधन यहाँ पे हो गया 500 रुपया, दर कितना दिया है 6% और समय कितने साल का ब्याज लेना चाह रहा है 2 साल का। अब बटे यहाँ पे कर देंगे 100, तो 100 से इसको काटेंगे तो यहाँ 5 बार जाएगा, तो छः पंचे तीस, तीस दूना साठ रुपया, तो 60 रुपया इसका ब्याज होगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नौवां सवाल देखते हैं दोस्तों, 2 स्कूल बैग और 5 पानी की बोतल का मूल्य 340 रुपया है, तो 10 स्कूल बैग और 25 पानी की बोतल का मूल्य कितना होगा। तो यहाँ पे स्कूल बैग को हम मान लेते हैं यक्स, स्कूल बैग्स को हम क्या मान लेते हैं यक्स, और पानी की बोतल को मान लेते हैं वाई। तो यहाँ पे लिखा हुआ है 2 स्कूल बैग तो मतलब दो यक्स हो जाएगा, 5 पानी की बोतल पाँच वाई हो जाएगा, दोनों का मूल्य 340 रुपया है, तो दोनों का मूल्य के लिए प्लस लगा देंगे, बराबर 340 रुपया है। हमसे पूछ क्या रहा है, 10 स्कूल बैग और 25 पानी की बोतल का मूल्य पूछ रहा है। तो कहने क्या मतलब है, इस 2 को हम बना दे 10 और इस 5 को बनाना पड़ेगा 25। तो क्या करेंगे, इसमें हम 5 का गुणा कर दें, क्या कर दें, 5 का गुणा कर दें, सब में 5 गुणा कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। तो 5 का गुणा इसमें कर देंगे तो इसमें आ जाएगा पाँच दूनी दस एक्स, और इसमें 5 गुणा करेंगे तो पचास हम पच्चीस वाई, तो इसमें भी 5 का गुणा करना पड़ेगा, तो 340 गुणते 5, तो पाँच जीरो जीरो, पाँच चौका बीस, हासिल लगा दो, पाँच तिया पंद्रह, दो सत्रह। तो यहाँ पे आया 10 स्कूल बैग, 10 स्कूल बैग और 25 पानी की बोतल का मूल्य कुल कितना आया 1700 रुपया। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
दसवां सवाल देखते हैं यहाँ पे बच्चों। दसवां सवाल लिखा हुआ है यहाँ पे, चालीस पुरुष एक इमारत को सौ दिनों में बना सकते हैं, इसी कार्य को करने में अस्सी पुरुष को कितना दिन लगेगा। तो यहाँ पे चालीस पुरुष जो है किसी काम को सौ दिन में करते हैं। तो एक सूत्र होता है, आप लोग जानते होंगे दोस्तों, यहाँ पे एम वन गुणते डी वन बराबर एम टू गुणते डी टू। तो यहाँ पे पहले दिया है चालीस पुरुष कई दिन में काम करते हैं, कुल सौ दिन में काम करते हैं। अब यहाँ पूछ रहा है कि इसी काम को करने में अस्सी पुरुष, अस्सी पुरुष को कितना समय लगेगा, मतलब पूछ रहा है दिन, तो इसको डी टू मान लेते हैं। तो का इसको कैंसिल कर देंगे, चालीस से का चालीस, चालीस दूना अस्सी, दो से इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ आएगा पचास, तो पचास बराबर डी टू। तो कहने क्या मतलब है, अस्सी पुरुषों को कितना समय लगेगा, पचास दिन का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, लिखा हुआ है यदि p बटा दो बराबर q बटा पाँच बराबर आठ आर बटा छः है तो p स्क्वायर अनुपाते p प्लस क्यू का होल स्क्वायर अनुपात q प्लस आर स्क्वायर का यहाँ पे हमें तीनों में अनुपात बताना है। तो कैसे हल करेंगे, जब भी इस टाइप का यहाँ पे अनुपात दिया रहे, ये वाला रेशियो ऐसे इस टाइप का दिया हो, तो इसमें निकल के आएगा p का मान दो निकल के आएगा दोस्तों, q का मान निकल के आएगा पाँच और r का मान निकल के आएगा छः। तो इसी में सबका मान रख देंगे तो मेरे पास आंसर आ जाएगा। तो यहाँ p का मान रखेंगे कितना, दो, तो दो का स्क्वायर अनुपात p का मान यहाँ रखेंगे दो और प्लस q का मान दिया है यहाँ पे पाँच, पाँच रख देंगे, स्क्वायर कर देंगे, अनुपात लगा देंगे। फिर q का मान कितना है यहाँ पे पाँच प्लस r का मान कितना दिया है छः, छः रखेंगे, स्क्वायर लगा देंगे। तो दो का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों चार, अनुपात पाँच दो सात, सात का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा उनचास, अनुपात छः पाँच ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा एक सौ इक्कीस। तो ये इसका हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। बारहवां सवाल देखते हैं दोस्तों, लिखा हुआ है इसको सरल करना है हमें, तिरालीस गुणे दो माइनस इक्कीस ऑफ फोर लिखा हुआ है यहाँ पे। तो कहने क्या मतलब बोडमास के नियम से यहाँ पे हल होगा। तो सबसे पहले हल होगा ऑफ, जहाँ पे ऑफ दिया है पहले वो हल होगा, मतलब पहले इसमें ये ऊपर वाले में ये हल होगा पहले और इसमें वाले में ये हल होगा। तो कैसे हल करेंगे, तो यहाँ हो जाएगा तिरालीस गुणते दो माइनस इक्कीस में चार का गुणा कर देंगे, ऑफ का मतलब गुणा होगा, तो चार एक का चार, चार दूनी आठ, तो यहाँ हो जाएगा एट्टी फोर बटे यहाँ पर हो जाएगा अट्ठाईस माइनस सात में पाँच गुणा कर दें कितना आएगा पैंतीस और प्लस नौ, तो दो तिहाई छः और दो चौका आठ, छियासी माइनस चौरासी हो गया बटे यहाँ पे करेंगे इसमें से यहाँ पे पहले अट्ठाईस और नौ को जोड़ दीजिए, अट्ठाईस और नौ को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, इसको जोड़ेंगे कितना आएगा यहाँ पे सैंतीस आ जाएगा और माइनस पैंतीस, ऊपर घटाएंगे दो आएगा, नीचे घटाएंगे दो आएगा, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, आएगा इसका राइट आंसर एक। तो ऑप्शन नंबर इसका एक ये सही हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, लिखा हुआ है यदि अंकित मूल्य छः सौ पचास रुपया है और छूट दस परसेंट है तो उसका विक्रय मूल्य बताइए। तो इसमें क्या कर रहा है, कोई भी यहाँ पे वस्तु है जिस पर जो है छपा मूल्य छः सौ पचास रुपया है, अब ग्राहक लेना चाहता है तो उसको दस परसेंट छूट दे रहा है, तो वो जो है उसको बेचेगा कितने रुपए में। तो क्या करेंगे यहाँ पे छः सौ पचास का पहले हम निकाल लेते हैं दस परसेंट, छः सौ पचास का दस परसेंट निकाल लेते हैं कि कितने रुपए का वो छूट दिया है। तो दो जीरो ऊपर से कट जाएगा, तो कुल मिला के पैंसठ रुपया का तो अभी छूट दिया। अब वो ग्राहक खरीदेगा कितना, मतलब ये बेचेगा कितने में, तो छः सौ पचास में हम पैंसठ घटा देंगे, तो दस में से पाँच के पाँच आ जाएगा, यहाँ बचेगा चार, चौदह में से छः गए आठ और यहाँ बचेगा पाँच, पाँच सौ पचासी रुपया उसका विक्रय मूल्य हुआ। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर चौदह देखते हैं दोस्तों, लिखा हुआ है छत्तीस और एक सौ इक्कीस का मध्यानुपाती बताइए। छत्तीस और एक सौ इक्कीस का मध्यानुपाती बताना है। तो मध्यानुपाती निकालने के लिए दोस्तों हम करते हैं क्या है, ए गुणते बी, अंडर रूट में ए गुणते बी। तो ए दिया है यहाँ पे छत्तीस और बी दिया है एक सौ इक्कीस, तो छत्तीस का वर्गमूल हो जाता है छः, एक सौ इक्कीस का हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह छः का छाछठ, छाछठ इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। सवाल नंबर पंद्रह देखते हैं दोस्तों। पंद्रह लिखा हुआ है, यदि एक वृत्त का परिमाप, परिमाप मतलब परिधि हो जाएगा वृत्त में, एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर हैं तो उस वृत्त की त्रिज्या बताइए। तो यहाँ पे वृत्त का परिमाप, वृत्त का परिमाप वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर है, वृत्त के क्षेत्रफल के क्या है, बराबर है। तो वृत्त का परिमाप क्या होता है, टू पाई आर, और वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, एक आर इससे कैंसिल होगा तो यहाँ बचेगा दो बराबर आर. तो वृत्त की त्रिज्या कितना आया, दो आया, तो दो इसका ये राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.